Good evening to all. कैसे हैं सब बच्चे? How are you? Hope everybody is fine. Yes बच्चों, तो शुरुआत करते हैं अपने वर्क की। यस एवरीवन, ठीक है बच्चों, देख पा रहे हैं आप? हाँ जी। <clears throat> जी, I can see Anju, Sabiya, Bunty, Rajesh, Jyoti, Rakhi, Neelam, Deepti, Fani. Very good evening बच्चों। I welcome you on this channel English by Janmesh sir. Today we do have this series 25 on PYQ. तो बच्चों शुरू करते हैं अपने वर्क को। यस एवरीवन, तो लेते हैं सबसे पहला क्वेश्चन हम आज का। The very first question we take here, giving oneself airs means. अगर बच्चों हम इस फ्रेज को यूज करते हैं तो इसका मींस क्या बनेगा, बताइए आप लोग। तो find out the meaning of this phrase giving oneself air. देख पा रहे हैं सब बच्चे? जी बच्चों मुझे बताइए क्या सब कुछ ठीक चल रहा है आपके पास? Yes everyone, giving oneself airs. तो बच्चों इसका मीन्स क्या बनेगा? In disorder of confusion first one बनेगा, या बच्चों बी रेडी टू एक्ट बनेगा, बिहेविंग एरोगेंटली, या फिर आउट ऑफ हिज माइंड। क्या हम आंसर बनाएँगे? तो आंसर बिल्कुल सही है बच्चों, बिहेविंग एरोगेंटली हमारा आंसर सी बनेगा यहाँ पे। गेटिंग एवरीवन? तो आंसर क्या बनेगा बच्चों आपका? सी बनेगा। डन। क्वेश्चन नंबर 2 को लेते हैं, द आर्म और बियरर टू मैकबेथ। तो सब बच्चों को बताना है कि मैकबेथ के लिए, मैकबेथ जो कि, अ, विलियम शेक्सपियर ने लिखा था, इस वर्क में आर्म एंड बियरर किसको कहा गया है? Who is the arm and bearer of Macbeth? ये बच्चों शिवार्ड है, रोस है, एंगस है, या फिर हमारा सिटन है। क्या आंसर करेंगे? बंटी ने बी आंसर दिया है, ओके ठीक है, बिल्कुल ठीक है। पहले वाले का आंसर बी। इसका बच्चों क्या होगा सेकंड क्वेश्चन का? क्वेश्चन नंबर सेकंड का आंसर हम क्या बनाएँगे बताइए।
Yes everyone, answer please. बिल्कुल सही है बच्चों, ये आंसर आपका डी बनेगा, सिटन। एग्जैक्टली। तो Seyton is called the arm and the bearer to Macbeth, इसी को हम arm and bearer to Macbeth कहते हैं। ठीक है जी। अच्छा, अ, बफरिंग की कंडीशन बन रही है अभी भी। अच्छा, यहां से बिल्कुल ठीक दिखा रहा है, by chance it might be. Okay बच्चों, let me see, C answer बिल्कुल टू का सी बताया आप लोगों ने, टू का डी बनेगा बच्चों। Arm and bearer to, arm O bearer to Macbeth is the Seyton. ठीक है जी। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे आते हैं, choose the correct meaning of the underline words और फ्रेजेस। किसमें देखते हैं बच्चों, if you try to book a ticket at the, at the eleventh hour, at the eleventh hour, तो बच्चों you may not get the required seats. तो क्या इसका आंसर आएगा? एट द इलेवेंथ आवर को हम कैसे डिफाइन करेंगे? अच्छा, बफरिंग है इसमें, यानी कंडीशन बन रही है बफरिंग की। लेट मी चेक के ये ऐसा हो क्यों रहा है जबकि सिग्नल अच्छे हैं हमारे पास। एक बार बच्चों मैं चेक कर लेता हूं इसको। जी बच्चों अब मुझे बताइए, अभी भी लगता है कि प्रॉब्लम दिख रही है?
यस बच्चों, अब मुझे बताइए अब क्या ठीक आ रहा है सब कुछ? Is everything all right now? जहां तक मुझे उम्मीद है अब सब कुछ सही होना चाहिए। हाँ जी बच्चों बताइए एक बार मुझे। देखो क्वेश्चन नंबर 3 पे आते हैं, उसमें देखते हैं क्वेश्चन नंबर 3 में हमारा क्या दिया है। Let us see this. तो बच्चों क्वेश्चन नंबर 3 में हमें दिया गया है करेक्ट एट द 11th आवर का आंसर हमें देखना है। अब ठीक है जी बच्चों, बिल्कुल ठीक है। तो क्या बनेगा इसमें, एट 11 पीएम व्हेन द आवर इज 11 या इन द लास्ट मिनट या बच्चों इन 11 आवर्स। In the last minute exactly, बिल्कुल सही आंसर है, सी आंसर बच्चों हमारा बिल्कुल करेक्ट बनेगा। बहुत अच्छे जी सबिया, बहुत अच्छे Sabiya, Rajesh very good, C answer दे दिया है आपने। अगले क्वेश्चन को देखते हैं। Who wrote and about whom, किसने किसके लिए कहा? The soul was, the soul was like a star and dwelt apart. तो बच्चों ये लाइन किसने किसके लिए कही है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। तो फाइंड आउट बताइए जरा। सी, बहुत अच्छे बच्चों, ये वर्ड्सवर्थ ने कहा है मिल्टन के लिए और उस वर्क का नाम है टू मिल्टन, टू मिल्टन, या बच्चों इसको हम कहते हैं लंदन 1802, करेक्ट बात है। तो लंदन 1802 या फिर टू मिल्टन, ये दो वर्क हैं। दो का मतलब है एक ही वर्क के दो नेम हैं। इसी में ये लाइन वर्ड्सवर्थ ने मिल्टन के लिए कही है। In which play Galsworthy, in which play of Galsworthy do we have world William Falder? हमें बच्चों विलियम फाल्डर कहां पे मिलता है? देखो फाल्डर है basically, Falder, F A L D E R. तो हमें कहां पे मिलता है? लॉयल्टीज में, सिल्वर बॉक्स में, जस्टिस में या बच्चों स्ट्राइफ में? एग्जैक्टली जस्टिस में हमें मिलता है, है ना। ऐसे क्वेश्चन हमने ऑलरेडी पहले भी देखे हैं। पैराडाइज लॉस्ट इज रिटर्न, ये किसमें लिखा गया है बच्चों बताइए, किसमें लिखा गया है और कब लिखा गया था ये भी बताइए। Free verse, blank verse, rhymed verse या none of the above? B, बहुत अच्छे, बिल्कुल सही है Sapna, very good Bunty, very good, सभी ने आंसर आशु एटसेट्रा सभी ने करेक्ट दिया है ब्लैक ब्लैंक वर्स में। और बच्चों कब लिखा गया था ये भी बताइए। 1667 सभी आप बहुत अच्छे। 1667 में बच्चों सिर्फ 10 बुक्स आई थी, लेकिन उसके बाद में 1671 में इसकी टोटल कितनी बुक्स आती हैं? 12 बुक्स में इसको डिवाइड कर दिया जाता है। हैं? 71 की बात है, 74 की बात है, बताइए। जब हम इसका सेकंड एडिशन देखते हैं तो सेवेंटी, 1674 है बच्चों या 1671 है, जिसमें 12 बुक्स वर्जिल के एनिड को देख के हम इसमें डिवाइड कर देते हैं मिल्टन। 1674 बिल्कुल सही है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। गैल्सवर्दी बिलोंग टू, गैल्सवर्दी किस टाइम से बिलोंग करते थे? 16th सेंचुरी, 17th सेंचुरी, 20th या बच्चों 19th सेंचुरी?
जी बिल्कुल ठीक है राखी, सपना, राजेश, बहुत अच्छे, वेरी गुड। हाँ जी बिल्कुल ठीक है, 1674 जी, ट्वेंटियथ सेंचुरी एग्जैक्टली बच्चों, इनका टाइम पीरियड गैल्सवर्दी जो कि एक ब्रिटिश, अ, नॉवेलिस्ट हैं, इनका टाइम पीरियड जाएगा सी में, द ट्वेंटियथ सेंचुरी, करेक्ट बच्चों। तो आंसर हमारा क्या बन गया यहाँ पे, सी। क्वेश्चन नंबर 8, करेक्ट स्पेलिंग बच्चों आपको देखनी है रेमिनिसेंट की। मैं आपको बता दूँ रेमिनिसेंस बेसिकली होता है यादगार, है ना, यादगार या मेमोरी हमारी जो होती है तो उसको हम रेमिनिसेंस कहते हैं। तो बताइए सही कौन सी है रेमिनिसेंट की स्पेलिंग? ज्योति ने D, Anju D, S S D, बहुत अच्छे। रेमिनिसेंट की बच्चों ये डी बनेगी, R E M I N I S C E N T, reminiscent, बहुत अच्छे। जी आरती बिल्कुल सही है, 8 का डी बन जाएगा। 9 का देखेंगे, select the correct punctuated sentence. बच्चों करेक्ट पंक्चुएशन को आपको देखना है, बहुत ध्यान से देखेंगे, है ना, बहुत ध्यान से आपको चेक करना है करेक्ट प्रोनाउंसिएशन, अ, पंक्चुएशन। क्या इसका आंसर ए है, बी है बच्चों, सी है या फिर डी है? Find out. क्वेश्चन नंबर 9 का आंसर क्या बनाएँगे आप? माय फेवरेट टीचर हु, तो देखो यहाँ पे देखो सबसे पहले वाले में ए में, ए में अगर बच्चों आप देखोगे तो माय फेवरेट टीचर, तो देखो यहाँ पे हु कंजंक्शन का काम कर रहा है, तो हम यहाँ पे कोमा क्यों लगाएँगे, ये गलत हो गया। सेकंड में देखो my favourite teacher who just happens to be my uncle comma retired from, हो सकता है। माय फेवरेट टीचर कोमा फिर लगा दिया, गलत हो गया। My favourite teacher comma my favourite comma teacher, ये तो बिल्कुल ही गलत है। तो आंसर बच्चों क्या बन गया आपका, एग्जैक्टली बी बन गया। बहुत अच्छे बच्चों, क्या ये भी बात समझ में आई है आपको कि, कि हमने इनके बाकी को क्यों गलत किया है? पकड़ में आ रही है बात? अगले क्वेश्चन को देखते हैं 10। He was extremely modest, he was extremely modest, ये बच्चों लिखा है। अब देखो इसमें करना क्या है आपको, मोडेस्ट का आपको अपोजिट देखना है, एंटोनिम देखना है, ठीक है बच्चों। एंटोनिम बताइए मोडेस्ट का इनमें से क्या बनेगा, क्यूरियस, वर्चुअस, अनएज्यूम, एज्यूमिंग या फिर इमोडेस्ट। क्या बनाएँगे बच्चों आप लोग? क्वेश्चन नंबर 10 का आंसर अकॉर्डिंग टू यू क्या होना चाहिए, बताइए आप। विमल ने डी आंसर दिया, इमोडेस्ट, एग्जैक्टली आंसर बिल्कुल सही है। राजेश आपने भी सही आंसर दिया, अंजू करेक्ट, बंटी, बहुत अच्छे बच्चों, ये हमारा डी आंसर बनेगा इमोडेस्ट। अगले क्वेश्चन को देखते हैं, पेनलाइज। क्वेश्चन नंबर 11 को देखो, पेनलाइज करना। तो पेनलाइज का आपको अभी सिनोनिम ही देखना है बच्चों। अब आपको सिनोनिम बताना है कि इसका सिमिलर मीनिंग क्या बनेगा, परसिक्यूट करना, पनिश करना, टॉर्चर करना, रुइन करना।
कविता ने बी आंसर कहा है, बिल्कुल सही है Kavita. It is punish, penalise, किसी पे पेनल्टी लगाना तो उसे पनिश करना, राइट बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखो, इनस्क्रूटेबल, तो इसका मीन्स आपको पता होना चाहिए। इनस्क्रूटेबल आपने ऑलरेडी किया हुआ है बच्चों, जो हम पीछे वर्क कर रहे थे। तो इनस्क्रूटेबल का मीन्स बेसिकली होता है, आप खुद बताइए क्या होगा इसका, हमें सिनोनिम ही देखना है, सिमिलर मीनिंग देखना है बच्चों। हाँ जी, बारह का बी एग्जैक्टली, बिल्कुल सही है बच्चों, करेक्ट आंसर दिया है अंजू, आरती, मैनाज, करेक्ट है बच्चों। इनस्क्रूटेबल का मीन्स होता है मिस्टीरियस, रहस्यमयी, रहस्य से भरा हुआ, तो रहस्य से भरा हुआ inscrutable. What is the common in the following poems? इन पोएम्स में बच्चों सबसे कॉमन चीज क्या है वर्ड्सवर्थ की? पहले वाला है द रिक्लूज, दूसरा है बच्चों शैली का द ट्रिम्प ऑफ लाइफ, और बायरन का है डोन जुआन, और कीट्स का हाइपेरियन। ऐसा क्या इनमें कॉमन है? दे आर ऑल एलिजीज, क्या ये एलिजीज हैं? Unfinished poem, divided into cantos या वुमेन सेंटर्ड पोएम, क्या बच्चों कॉमन है इनमें? राजेश, बंटी बहुत अच्छे, तेरे का बी आपने आंसर दिया है, ज्योति वेरी गुड। हाँ ये बच्चों सारी अनफिनिश्ड हैं, तो देख सकते हैं आप लोग ट्रम्प ऑफ लाइफ। अच्छा ये बताइए, ट्रायम्फ ऑफ जो लाइफ है शैली की, इसका अदर नेम क्या है? ट्रायम्फ ऑफ लाइफ का अदर नेम बताइए, देखते हैं कौन बच्चा बताता है। अनफिनिश्ड तो है ये बात पक्का है, लेकिन इसमें एक क्वेश्चन और बनता है, ट्रायम्फ ऑफ लाइफ का अदर नेम क्या है? हाँ जी बच्चों, याद आ गया सबको? एलास्टर, इसको बच्चों एलास्टर भी कहते हैं। एलास्टर या ट्रायम्फ ऑफ लाइफ एक ही बात है, शैली की लिखी हुई है। याद आ गया सब बच्चों को? वेरी गुड, आगे बढ़ते हैं। Select the correctly punctuated sentence in this group. आपको करेक्ट पंक्चुएशन को देखना है बच्चों, बताइए what should be the correct punctuation here in this particular work. ठीक है, ठीक है आशु, याद आ गया सब बच्चों को, वेरी गुड। ठीक है दीप्ति, बहुत अच्छे। तो बच्चों इसमें आंसर आपका क्या होना चाहिए बताइए आप हमें। जी देख पा रहे हैं सब बच्चे क्वेश्चन को? ज्योति ने बी आंसर दिया है, राजेश ने सी आंसर दिया है, अंजू ने बी कहा है। ओके बच्चों, अगर आप ध्यान से देखेंगे इस सेंटेंस को तो आप देखो पहले वाले को चेक करते हैं, सबसे पहले ए को चेक करते हैं हम यहाँ पे। Mary has offered to coach the team this year, however, दो कोमा लग गए, गलत हो गया, पहला गलत हो गया बच्चों, ये दो कोमाज यहाँ पे नहीं होने चाहिए, ये भी कोमा ये भी कोमा। नीचे देखेंगे Mary has offered to coach the team this year, Semicolon, however, comma, the competition, थोड़ा सा गड़बड़ हो रहा है, ये भी गड़बड़ हो रहा है, सेमी कॉलन के बाद में फिर comma. Mary has offered to coach this, uh, the team this year, comma, however she, ये बच्चों सही बन रहा है आपका, है या नीचे वाला, एक मिनट देखते हैं। Mary has offered to coach the team this year, हाँ इसमें भी गलती हो रही है, ये सही है, ये सही है, ये सही है बच्चों, ये सही है हमारा C, C would be the correct. हाँ बिल्कुल सही है, सही बच्चों ने सही आंसर दिया है, क्योंकि दो दो कोमाज इसमें नहीं लगेंगे, सेमी कोलन के साथ में कोमा ये गलत कर देगा, हाउएवर के दोनों तरफ हम बिल्कुल नहीं लगाएँगे, सी आंसर बनेगा। Select the opinion option that indicates the most appropriate indirect speech. तो बच्चों किसकी देखनी है आपको? आपको इनडायरेक्ट स्पीच देखनी है इस वर्ड की। देखो जरा क्या लिखा है यहाँ पे, यहाँ पे लिखा है बच्चों call the witness said the magistrate to the staff. तो बच्चों क्या बनेगा? ज्योति ने ए आंसर दे दिया है, बिल्कुल सही है बच्चों, the magistrate ordered his staff to call the witness, correct बच्चों, आंसर हमारा ए ही बन जाएगा इसमें, बिल्कुल सही है 15 का। 16, select the option that indicates the most appropriate indirect speech. क्या है बच्चों यहाँ पे? I have read this poem before said the little girl. Little girl ने कहा कि मैंने इस पोएम को पहले भी पढ़ा है। तो बच्चों क्या बनाएँगे इसका करेक्ट आंसर क्या बनेगा इनडायरेक्ट स्पीच में? क्या बनेगा इसका? The little girl said that she had read that poem earlier. अगर बच्चों हम इसको देखें, लिटिल गर्ल सेज, सेज कभी नहीं आएगा, सेज कभी नहीं आएगा, है ना, ये गलती हो रही है। Said that the she read, नहीं बच्चों ए ही बनेगा आंसर आपका, ए आ जाएगा, करेक्ट हो गया। हाँ जी 16 का ए। लिटरेचर के कितने क्वेश्चन आएँगे? 40 आ सकते हैं, 50 आ सकते हैं, 40-50 के अराउंड में आएँगे। Choose the word which is correctly spelled. बच्चों करेक्टली स्पेल्ड वर्ड को आपको बताना है, तो बताइए कौन सा वर्ड करेक्टली स्पेल्ड होगा इसमें? क्या ये बिगिनिंग होगा, बिगिनिंग होगा, बिगिनिंग होगा, बिगिनिंग होगा? B, okay okay okay, A B, काफी बच्चों ने ए बी कर दिया है। देखो B E ji I N है ना, मैं I N G जोड़ो, आई हट जाता है, डबल एन आया है, बिगिनिंग बन जाएगा। तो आंसर आपका क्या बनेगा? बी फॉर बॉम्बे। ये बैग हो रहा है, डबल जी कर दिया है, बिल्कुल गलत है, एक जी बिगिनिंग कर दिया है, है ना, बी आंसर बनेगा, करेक्ट बच्चों। नंबर 2 देखते हैं, करेक्टली स्पेल्ड वर्ड, सिमेट्रिकल की स्पेलिंग बतानी है आपको। सिमेट्रिकल की स्पेलिंग बच्चों कौन सी बनेगी इसमें से? बिल्कुल सही है, बी आंसर, डबल एम आता है, सिमेट्रिकल। पकड़ में आ गई बात आपको? हाँ जी बिल्कुल सही है आशु, एकता बहुत अच्छे, वेरी गुड सबिया, करेक्ट बात है, राहुल, दीप्ति, किरण, दीपा, वेरी गुड बच्चों। तो आंसर आपका बी जाएगा। One of the best dramas ever written by William Shakespeare, known as the darkest of the dark comedy. ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है बच्चों, इनमें से कौन सा darkest of the dark comedy माना जाता है? Measure for Measure, As You Like It, Merchant of Venice या बच्चों ट्वेल्थ नाइट। किसको आंसर देंगे?
A exactly measure for measure, जैसे को तैसा, समझ में आ गया आपको? तो ये हमारी darkest of the dark comedy बनेगी। ऑलराइट एवरीवन, जी बच्चों बिल्कुल ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। The final version of Wordsworth the Prelude appeared. The Prelude जो कि इन्होंने लिखनी शुरू की थी बच्चों एटीन, सॉरी, 1799 में और 1805 में कंप्लीट हो जाती है। इसको फाइनल वर्जन कब इन्होंने बनाया था बताइए? सी बिल्कुल सही है बच्चों, इट इज 1850, 1850 में फाइनल वर्जन आता है। Question number, character of the leech gatherer appears in, जो कैरेक्टर है बच्चों लीच गैदरर का वो कहां पे अपीयर होता है? रेक्लूज में, प्रिल्यूड में, लाउडेमिया, लाउडेमिया में या फिर बच्चों रेजोल्यूशन एंड इंडिपेंडेंस में। डी एग्जैक्टली अंजू बिल्कुल सही है ये बच्चों रेजोल्यूशन इंडिपेंडेंस, यही अदर नेम है किसका? लीच गैदरर का। समझ में आ गया किसने लिखी है? विलियम वर्ड्सवर्थ ने। करेक्ट बच्चों। The neo classical age in English of literature is also called, neo classical age को बच्चों हम और क्या कहते हैं ये आपको बताना है। जैकोबियन, रेस्टोरेशन, प्योरिटन या फिर ऑगस्टन एज। यस बच्चों बताइए, बहुत अच्छा क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है, तो किसको बनाएंगे आप? Find out. Okay okay Rajesh D बिल्कुल सही बच्चों, ऑगस्टन एज जाएगी। तो हमारी यहाँ पे जो एज बनेगी वो ऑगस्टन एज बनेगी। Very good. Next question, identify the type of underline pronoun, है ना। देखो यहाँ पे हरसेल्फ लिखा है, इसको आपको बताना है कि कैसा प्रोनाउन है बच्चों ये वाला, पजेसिव है, डिस्ट्रीब्यूटिव है, रिलेटिव है या फिर रिफ्लेक्सिव है। हाँ, एज ऑफ पोप भी कहते हैं, बिल्कुल बात सही है राखी। डी बच्चों बिल्कुल सही है, रिफ्लेक्सिव बनेगा। आपका आंसर क्या बनेगा हमारा? रिफ्लेक्सिव, करेक्ट बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। दैट को बताना है बच्चों ये क्या है यहाँ पे। आई डोंट, क्वेश्चन को देखो, I don't think that the new officer is trustworthy, तो दैट क्या है? सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन, फ्रेज, कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन या बच्चों कोरिलेटिव। ए आंसर बताया राखी ने, वेरी गुड। हाँ जी बच्चों 24 का ए आंसर जाएगा, ये सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन है, क्योंकि दैट कैसा फंक्शन कर रहा है, ये एक सबऑर्डिनेट क्लॉज को एक प्रिंसिपल क्लॉज से जोड़ रहा है। I don't think that the new officer is trustworthy. अच्छा बच्चों ये बताओ, ये तो मजेदार क्वेश्चन बन गया। I don't think that the new officer is trustworthy, तो बच्चों ये क्लॉज तो है, ये सबऑर्डिनेट क्लॉज तो बन गई, लेकिन सबऑर्डिनेट में कौन सी है? नाउन क्लॉज है, एडजेक्टिव क्लॉज है, एडवर्ब क्लॉज है बच्चों, या नन ऑफ दीज है? बताइए। ये क्लॉज जो सामने बन रही है ये कौन सी क्लॉज है आपकी, आप इसे कौन सी क्लॉज बताएंगे? Yes everyone, start to solve previous paper of DSSB TGT English.
नाउन। बहुत अच्छे बच्चों, ये बिल्कुल सही है, नाउन बनेगा यहाँ पे, है ना। समझ में आ गई सबको? ये बच्चों नाउन का बनेगा एग्जैक्टली, क्योंकि नाउन ये वोट का आंसर दे रहा है। आई डोंट थिंक, क्या नहीं सोचता कि न्यू ऑफिसर इज ट्रस्टवर्दी। डन बच्चों, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अंडरलाइन ब्यूटीफुल, इसमें कुछ सोचने की जरूरत, ब्यूटीफुल वेज का मीन्स है एडजेक्टिव बनेगा, आसान क्वेश्चन है। The word which is used with double meaning is, अच्छा ये, ये क्वेश्चन मुझे लगता है गड़बड़ हो रहे हैं, एक मिनट, इसका कोई मीन्स ही नहीं बनता। इट इज सेकंड पैराग्राफ। हाँ बच्चों ये, ये गड़बड़ हो रहे हैं, यहां से क्वेश्चन देखो। The great Indian novel is written by, the great Indian novel is written by, ये किसने लिखा है बच्चों? विक्रम सेठ, शशि थरूर या फिर सलमान रश्दी, वी एस नायपॉल। डीएसएसबी में खूब क्वेश्चन आते हैं ऐसे। आरती डीएसएसबी में ये बेटा क्वेश्चन बनते हैं, आंसर करो जरा। विक्रम सेठ आप लोग कह रहे हैं बी आंसर, शशि थरूर बनेगा। It is written by Shashi Tharoor. तो great Indian novel is written by Shashi Tharoor. Getting everyone? अगले क्वेश्चन पे आ जाओ सब बच्चे। Who among the following is not an English diaspora writer? कौन सा इनमें से नहीं है, ये पूछा इंडियन English डायस्पोरा राइटर। तो बच्चे Shashi Deshpande is the answer, she is not the from the Indian diaspora. ठीक है जी, 2030 का आंसर हमारा ए बनेगा जी बच्चों, बिल्कुल ठीक है फनी। 17th century English poets whose works were characterized by the use of conceits. सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड जो बच्चों हमारा है यहाँ पे कंसीट है। तो कंसीट्स किसमें मिलते थे? रेनेसेंस पोएट्स में, विक्टोरियन में, मॉडर्न में या बच्चों मेटाफिजिकल में? आंसर कीजिए। यस बच्चों, metaphysical are known for the conceits and, and figures of speech, simile, metaphor, ये सब भी उनका जम के यूज करते थे। All is well that ends well is a romantic comedy by, कोई कहने की बात ही नहीं है कि ये बेन जॉनसन की है, है ना। ऑल इज वेल किसने लिखा है बच्चों? बेन जॉनसन ने। करेक्ट बात है कि नहीं? आंसर करें आप लोग। हमें तो इसका आंसर बच्चों बेन जॉनसन लग रहा है, आप बताइए क्या होना चाहिए? ए होना चाहिए, बी होना चाहिए। राहुल, किरण ने बी कहा है, प्रीति ने बी कह दिया है, दीपा ने भी बी कह दिया है। बच्चों ए आंसर है, ए आंसर है विलियम शेक्सपियर, है ना। देखो पिछले वाले का बी तो नहीं था, नहीं। 32 का आंसर ए बनेगा, राइट एवरीवन? जी बच्चों। Which is the literary device that runs along these lines, ये भी फालतू में आ गया question. Okay, from the reading of the passage which one of these statement do you think, ये कहां से क्वेश्चन डाल दिए हैं, ये क्या कर दिया है?
इसको देखो बच्चों, यहां पे लिखा है Galsworthy began his career as, Galsworthy ने अपना करियर कैसे शुरू किया? जर्नलिस्ट, ड्रामेटिस्ट, नॉवेलिस्ट या बच्चों पोएट के तौर पे कैसे शुरू किया था? हाँ जी, एवरीवन टेल अस। 36 का सी, ओके ओके ओके, ए जर्नलिस्ट, जर्नलिस्ट ड्रामेटिस्ट नहीं है बच्चों, सी और डी में से आंसर है, बताइए। एज अ पोएट या फिर एज अ नॉवेलिस्ट गैल्सवर्दी। फंस रहे हैं बच्चे। 36 का आंसर कुछ नॉवेलिस्ट कह रहे हैं, कुछ पोएट कह रहे हैं। हाँ जी, वेरी गुड बच्चों, एज अ नॉवेलिस्ट शुरू किया था। सी देखेंगे, याद आ रहा है आपको गैल्सवर्दी का सी एज अ नॉवेलिस्ट, करेक्ट बात है कि नहीं? नॉवेल्स उन्होंने सबसे पहले लिखे थे, उसके बाद में पोएट्री को लिखते हैं। Question number nine, which one of the following phrase best helps to bring out the precise meaning of menacing proportion? Menacing proportion कौन सा बताता है बच्चों इसमें? एक minute, are called, Galsworthy tragedies are called. हाँ जी बच्चों, इसको बताइए, which one of the following phrases best helps to bring out the precise meaning of the menacing proportion to an extent which becomes threatening, assuming dimensions that cause concern, unimagined dangerous proportion, harmful size. क्या बनेगा बच्चों? क्वेश्चन नंबर 37 का आंसर क्या होना चाहिए जी बताइए। 37 का आंसर बच्चों आपका क्या होना चाहिए? बी आपने आंसर दिया है, ओके ओके डन। तो बच्चों इसको अगर हम देखें तो क्या बनेगा? ए आंसर 37 का ए बनेगा, to an extent which becomes threatening menacing proportion. Answer बच्चों आपका यहां पे जो बनेगा वो क्या होगा हमारा ए, है ना। एक मिनट के लिए इसको फिर भी देख लेते हैं।
जी बच्चों इसका आंसर हमारा ए बनेगा। पकड़ में आ गया सबको? वैसे मैं बता दूं ये भी क्वेश्चन हमारा किससे है, पैसेज से बन रहा है। इसको देखेंगे 38 को। Galsworthy tragedy are also called, Galsworthy की ट्रेजेडीज क्या कहलाती हैं बच्चों बताइए। गैल्सवर्दीज ट्रेजेडीज आर कोल्ड, इनको क्या कहा जाता है? Tragedy comedies, heroic tragedies, social tragedies या बच्चों क्लासिकल ट्रेजेडीज, क्या कहेंगे आप? सी बिल्कुल सही है आंसर, सोशल ट्रेजेडीज कहलाती हैं बच्चों। इनके जो वर्क्स हैं इनकी ट्रेजेडीज सोशल ट्रेजेडीज कहलाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, John Galsworthy was the son of, John Galsworthy किसके सन थे बच्चों बताइए? नॉवेलिस्ट के, मर्चेंट के, लॉयर के या फिर डॉक्टर के? लॉयर के। वेरी गुड, बिल्कुल सही है, करेक्ट आंसर दिया है आपने ज्योति। तो आंसर बच्चों सी बनेगा, लॉयर के बेटे थे। अगले क्वेश्चन को देखते हैं। The lower class was represented in Galsworthy's, Galsworthy के किस वर्क में लोअर क्लास को बच्चों रिप्रेजेंट किया गया है? Country house, Forsyte saga, fraternity, none of the above. क्या आंसर होना चाहिए? 40 का B, Forsyte saga. Okay okay okay, ऐसा कैसे कर रहे हो बच्चों? फोरसाइट सागा में लोअर क्लास तो कहीं भी नहीं दी, ये तो अपर क्लास की बात है, अपर क्लास की बात है बच्चों। Country house, country house is the answer, answer is A, इसी में लोअर क्लास को शो किया गया है। बी वाले में तो आप देखते हैं ना फोरसाइट सागा में क्या होता है। जी बिल्कुल सही है आरती, ये बात आप करेक्ट कह रहे हैं। कंट्री हाउस बनेगा बच्चों, आंसर ए होगा। Lower class has been represented by Galsworthy in the country house. Alright बच्चों, तो ये 40 क्वेश्चन हमने कंप्लीट किए हैं। सब बच्चे क्या करेंगे, इसको लाइक जरूर करेंगे, है ना। कुछ बच्चे लाइक करने में पता नहीं क्यों कंजूसी करते हैं। देखो बच्चों, टीचर आपके लिए इतनी मेहनत कर रहा है, इतना एफर्ट कर रहा है, तो कम से कम लाइक तो कर दो, है ना। लाइक तो आप लोग कर ही सकते हैं, नहीं तो फिर बच्चों आपसे फीस लेनी शुरू कर दी जाएगी, तब मुश्किल पड़ेगी आपको। तो इसको फ्री में ही लाइक कर दो, <laughs> है ना, ज्यादा बढ़िया रहेगा। जिससे कि हमारी लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, और बच्चों इसको TELEGRAM चैनल से आप डाउनलोड कर सकते हैं, है ना। बाकी, बाकी बच्चों को सबको मैं बता देता हूं, मैं सब बच्चों को बता देता हूं कि बच्चों हम मॉर्निंग में कल से आपका, अ, सॉरी आज से शुरू हुआ है, और मैं कहता हूं कि वो बहुत जबरदस्त है, इफेक्टिव है बच्चों। अगर आप ध्यान से देखेंगे दैट इज टू इफेक्टिव।
समझ में आई सब बच्चों को बात? हमने जो शुरू किया है क-, आज से हमारा सेशन 10 ए एम, कल भी वो बच्चों सुबह टेन, टेन ए एम पे होगा। ये कैसा है बच्चों मैं आपको बता देता हूं, it is totally related to the Hindu vocabulary. The Hindu से इसमें करने में इसलिए बढ़िया हो रहा है क्योंकि प्रैक्टिकल वे में हम ले रहे हैं, हम उस वर्ड के मीनिंग को वहीं पे कनेक्ट करके बताते हैं आपको, तो ये ज्यादा जबरदस्त रहा है, मुझे भी अच्छा लगा है खुद। ये हमने आज से ही शुरू किया है, तो इसको सब बच्चे जरूर ज्वाइन करें। You will enjoy that, I promise that you will enjoy it. ठीक है, ठीक है बच्चों, अच्छी बात है। अरे ठीक है, ठीक है, अ-, अ-, अंजू, ऑल राइट। तो समझ में आया सब बच्चों को, दस बज के दस मिनट पे द हिंदू के लिए सब बच्चे जरूर आए। करेक्ट एवरीवन? जी बच्चों, तो चलिए आज ओवर करते हैं क्लास को। Thank you so much, have a great time.